इस वीडियो हम बात करेंगे barnbridge के bond coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 3.6 यूएसडी पर ट्रेड कर रहा है। अभी कल वाला जो मार्केट में फ्लक्चुएशन देखने को मिला वहाँ पर इसकी प्राइस में भी एक अच्छा खासा ड्रॉप देखने को मिला है, जहाँ पर एक अच्छी खासी पॉजिटिव वापस इस कॉइन के अंदर निकल के आ रही है। जो भी इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं उनके लिए बात करें कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स रहेंगे और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। As a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नज़रें बनाए रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके। Chat एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। करंटली कॉइन 3.65 पर ट्रेड कर रहा है। 3.46 वाला लो इस कॉइन ने सुबह के टाइम में बनाया था और वहाँ से अभी थोड़ा सा फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा है। डेली का चार्ट ओपन करें तो रिसेंटली जो इस कॉइन में ब्रेकआउट हुआ था उसके बाद से इसकी प्राइस में अच्छा करेक्शन देखने को मिला। प्राइस यहाँ थ्री यूएसडी से नीचे चली गई थी, वहाँ से वापस मूव करके ये कॉइन 3.8 से ऊपर ऊपर मेंटेन था, जहाँ पर बार बार ये कॉइन 3.8, 3.9 से मूव कर रहा था और ऊपर की तरफ 4.7, 4.8 को बार बार ट्राई कर रहा था। एक अच्छा खासा 15 टू 20% का रेगुलर बेसिस पर इस कॉइन में फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा था। तीन चार दिन, तीन चार दिन में ये आ, अच्छा खासा मूव लेता है। यहाँ से अगर देखें तो यहाँ 4.7 ट्राई किया, फिर ड्रॉप हुआ, फिर 3.6 पर प्राइस आई, यहाँ वापस इस कॉइन ने 4.7 को ट्राई किया, फिर यहाँ ड्रॉप हुआ 3.9, फिर वापस यहाँ 4.7 को ट्राई किया। तो इसी टाइप के फ्लक्चुएशंस में ऑलमोस्ट नवंबर स्टार्टिंग से लेके अभी तक देखने को मिल रही थी। लेकिन अभी क्या हुआ, इस कॉइन ने अपना जो 3.8 यूएसडी वाला डेली का सपोर्ट एरिया था उसको ब्रेक कर दिया और उससे नीचे हमें पिछले जो कल की क्लोजिंग है वो देखने को मिली और उस लेवल से अभी भी नीचे कॉइन ट्रेड कर रहा है। तो अब 3.8 यूएसडी वाला जो लेवल है वो इस कॉइन के लिए अच्छा खासा अब रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। हालांकि हार्डली रिजेक्शन एरिया नहीं है, इजीली उसको ब्रेक कर दे कर देगा, लेकिन थोड़ा बहुत वहाँ से रिजेक्शन फेस करने को मिल सकता है। अब नीचे की तरफ डेली में इस कॉइन को 3.2 वाला सपोर्ट एरिया, जहाँ तक प्राइस देखिए, अगर बीटीसी यहाँ से मूव नहीं करता है, स्टेबल रहता है, तो इसमें भी बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं होगा। तो थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन यानी कि वापस से प्राइस 3.5 या 3.4 तक आ सकती है, उसके लिए आपको प्रिपेयर रहना है।
और एक अच्छी खासी सेफ एंट्री आपके लिए जो हम बात करेंगे। डेली के अंदर अगर बात करें तो इस कॉइन ने इस लेवल को लूज़ किया 3.2 वाला जो लेवल है वो सपोर्ट एरिया ऊपर की तरफ 3.8 के बाद 4.4 वाला रेजिस्टेंस एरिया है। अब वीकली के अंदर अगर हम बात करें तो वीकली के अंदर इस कॉइन को यहाँ पर इसने प्री, प्रीवियस वीक की जो क्लोजिंग है वो फोर यूएसडी से ऊपर की है और इससे पिछले वाले जो 4-5 वीक गए लगभग सभी वीक की क्लोजिंग हमें फोर यूएसडी से ऊपर ही देखने को मिली है और फोर यूएसडी वाला लेवल इस कॉइन के लिए वीकली में सपोर्ट एरिया है। तो ओवरऑल जैसे फ्लक्चुएशन हो भी रही है और वापस मूव करके वीकली क्लोजिंग जब होगी वहाँ तक ये कॉइन अगर फोर यूएसडी से ऊपर चला जाता है तो ओवरऑल ये कॉइन फोर यूएसडी से ऊपर वापस जो 3.8, 3.9 वाला लेवल है इसको मेंटेन करेगा, 3.8 को डेली में मेंटेन करेगा और वीकली में वापस फोर यूएसडी से ऊपर चला जाता है तो उसको भी ये मेंटेन करेगा, नहीं तो फिर प्राइस जो वो जैसा हमने आपको बताया 3.2 तक भी आ सकती है, लेकिन उसके बहुत कम चांसेस हैं। अगर मार्केट में वापस मूव होना स्टार्ट हो जाता है या बीटीसी यहाँ से थर्टी सिक्स थाउजेंड वाले लेवल को मेंटेन रखता है तो बहुत ज़्यादा डंप नहीं देखने को मिलेगा। अब प्रीवियसली भी हम, हमने आपको दो लेवल्स पर एंट्री शेयर की थी, 4.3 और 3.9 या 4 यूएसडी के अराउंड में, वहाँ पर आपने बाई किया हुआ। देखिए नॉर्मल कंडीशन के बेसिस पर ये कॉइन उस लेवल को मेंटेन किए हुआ था, हमने 2-3 बार अच्छा खासा प्रॉफिट भी जनरेट करवाया। दूसरा जब यहाँ पे इस कॉइन ने मूव किया था 6.7 तक प्राइस गई थी, वहाँ पर भी आपको प्रॉपर लेवल पर 5.4, 5.8 वाले लेवल पर एग्जिट करवाया, अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करवाया। फिर जब यहाँ पोस्ट ही आई तो यहाँ भी आपको एंट्री शेयर की, यहाँ वापस हमने एग्जिट करवाया, तो प्रॉपर आपको एग्जिट करवाया और इस लेवल, इस लेवल को ब्रेक होने के कोई चांसेस नहीं थे फोर U S T three point eight को। लेकिन इस टाइप की जब न्यूज़ निकल के आ जाती, हमने आपको बताया भी था, पहले भी बताया वीडियोस में, हम जो भी कॉइन शेयर करते हैं उनमें बताते हैं कि अगर बीटीसी में डंप होता है किसी ऐसी नेगेटिव न्यूज़ की वजह से, क्योंकि मार्केट में कुछ न्यूज़ आ जाती है, जब जब मार्केट बढ़ता है और जो भी गवर्नमेंट की जो एजेंसीज रहती है, इन्फॉर्मेंट, इन्फोर्समेंट, इन्फोर्समेंट एजेंसी जो रहती है या फिर जो सिक्योरिटी एक्सचेंज है यूएस का, इस टाइप की जो एजेंसीज वगैरह रहती है वो कुछ ना कुछ वो करते रहते हैं, क्योंकि वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, वो मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनमें इन्वेस्टिगेशन करते हैं और थोड़ा बहुत भी फॉल्ट होता है, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि ये इन्वॉल्व है, लेकिन अगर थोड़ा बहुत फॉल्ट रहता है तो उसको क्लियर करने के लिए उनको बुलवाते हैं और अगर ये चीज़ें रियल में निकल के आती है तो फिर उनमें सैंक्शन वगैरह लगाए जाते हैं और ये न्यूज़ निकल के आती है तो उस वजह से मार्केट जो वो फ्लक्चुएट होता है। तो जब भी इस टाइप की नेगेटिव न्यूज़ निकल के आती है तो मार्केट डंप होता है एकदम से और इसका ये कभी भी निकल के आ सकती है, कभी भी नाइट के टाइम में निकल के आ जाएगी, तब जब आप हो सकता स्लीपिंग टाइम हो आपका या डे के टाइम में आप मार्केट वॉच नहीं करें, कभी भी निकल के आ जाती है और ये सडन डंप होता है।
इसको हम इसको ना तो इससे बच सकते हैं, आपको हाँ बचना है तो प्रॉपर असल वगैरह लगा करके आप बच सकते हैं, लेकिन ऐसी कोई कंडीशन नहीं है अभी मार्केट ओवरऑल बुलिश है तो उस लेवल पर भी आपकी बाइंग है तो कोई बहुत ज़्यादा डेंजर नहीं है। फोर यूएसडी के अराउंड की बाइंग बहुत ठीक ठाक एंट्री है और स्पॉट में इतनी फ्लक्चुएशन अगर आपके पोर्टफोलियो में टेन टू ट्वेल्व परसेंट तक का लॉस दिख रहा है तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ऐसी कंडीशन में। बाकी ओवरऑल ये कॉइन फोर यूएसडी से ऊपर मेंटेन था three point nine four USD. अभी अगर एंट्री की बात करें, जिन्होंने एंट्री नहीं ली है और एंट्री देख रहे थे, 3.6 वाले लेवल पर आपको एंट्री ले लेनी है। 3.6 वाला जो लेवल है वो, अ, वहाँ पर आपको 70% पार्ट से एंट्री लेनी, जो भी अमाउंट आप इस कॉइन में लगाना चाहते हैं। उसके बाद अगर थोड़ा बहुत ड्रॉप होता है और, अ, 3.46 वाला जो लो बनाया था उससे नीचे प्राइस आती है अगर, तो आपको 3.4 वाले लेवल पर या 3.35 वाले लेवल पर 30% पार्ट से एंट्री लगा कर रखनी है। इस रेशो में ही बाय करना है, पार्ट में ही बाय करना है, जल्दीबाजी नहीं करनी है। टारगेट्स की अगर बात करें तो जो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री लेंगे यानी कि क्विक प्रॉफिट जनरेट करने के पर्सपेक्टिव से, उनके लिए फर्स्ट और इमीडिएट टारगेट रहेगा 4.5 यूएसडी वाला लेवल, जहां पर आपको अपना 60% टोकन सेल करना है। जो भी यहाँ पर कॉइन बाय करेंगे उसका 60% यहाँ तक इजीली ये कॉइन ट्राई कर लेगा 4.2 से लेकर 4.5 को। सेकंड टारगेट रहेगा 4.8, अ, क्योंकि ऊपर वाले लेवल जो है 4.4 यूएसडी वाला रेजिस्टेंस एरिया है, वो जैसे ही ब्रेक होगा फिर वापस ये कॉइन अपना जो प्रीवियस जो, अ, जिस टाइप से फ्लक्चुएशन जिस टाइप से मूव कर रहा था उसको ये फॉलो करेगा। सेकंड टारगेट आपके लिए 4.8 यूएसडी वाला लेवल रहेगा, जहां पर आपको 60-40 के रेशो में सेल करना। शॉर्ट टर्म में आप 5.2 यूएसडी वाला टारगेट रहेगा, जहां पर आपको 100% पार्ट की सेल लिमिट लगानी है। इस टाइप से इन लेवल्स पर आपको प्रॉपर सेल लिमिट लगानी है और प्रॉपर लेवल पर आपको एग्जिट होना है। जल्दीबाजी, अ, जैसे आप अगर इस वीडियो को बाद में वॉच करें, प्राइस ऊपर चली जाए फोर यूएसडी से ऊपर, तो वो, आ, उस लेवल पर आपको जल्दीबाजी में एंट्री नहीं लेनी, वापस प्राइस फोर यूएसडी से नीचे आ जाएगी। यानी फोर यूएसडी से नीचे नीचे भी इसकी ओवरऑल बाइंग सेफ है, कोई बहुत ज़्यादा रिस्की नहीं है। इसके अलावा जितने भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, और अगर आपने इस कॉइन को ऊपर बाई किया हुआ है तो अपने रिकवरी एरिया पर बाय सेल लिमिट लगा के रखें, एग्जिट हो जाए। और जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बायो सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.